नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में शाउमी रेड्मी नोट 10T वर्सस शाउमी रेड्मी नोट 10 का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंट्स की बात करें तो शाउमी रेड्मी नोट 10T में 6.37 इंच जबकि रेड्मी नोट 10 में 6.31 इंच की लेंट्स मिलती है जोकि शाउमी रेड्मी नोट 10T से कम है Width की बात करें तो, Xiaomi Redmi Note 10T में 2.96 इंच जबकी Redmi Note 10 में 2.93 इंच की Width मिलती है जोकी Xiaomi Redmi Note 10T से कम है बात करें थिकनेस की तो, Xiaomi Redmi Note 10T में 0.35 इंच जबकी Redmi Note 10 में 0.32 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो Xiaomi Redmi Note 10T में 190 ग्राम्स जबकि Redmi Note 10 में 178.8 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कुमपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Xiaomi Redmi Note 10T में IPS LCD जबकि Redmi Note 10 में AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Xiaomi Redmi Note 10T में 6.5 इंचर जबकि Redmi Note 10 में 6.43 इंचर मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही 1080 by 2400 मिलता है Screen to Body Ratio Xiaomi Redmi Note 10T में 83.72 प्रतिशत जबकि Redmi Note 10 में 83.53 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Xiaomi Redmi Note 10T में 405 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Redmi Note 10 में 409 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशता है की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Xiaomi Redmi Note 10T में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Macro Camera, Depth Camera देखने को मिलता है और Redmi Note 10 की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है बात करें Video Camera की तो दोनों फोन में 8 डिफरेंट टाइप के Features मिल जाते है अब बात करें Front Camera यानि की Selfie Camera की तो दोनों फोन में Single Camera देखने को मिलता है, जिसमें की 6 डिफरेंट फीचर्स मिलते है अई अब बात करते हैं Hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की Information देखते है Hardware में सबसे पहेले CPU जो की Speed के हिसाब से देखा जाए तो फोन में सबसे Important Part है उसकी Details देखते है GPU की बात करें तो, Xiaomi Redmi Note 10T में Mali G57MC2 जबकि Redmi Note 10 में Mali G76MC4 मिलता है Chipset की बात करें तो, Xiaomi Redmi Note 10T में MediaTek Dimensity 700 MT6833 और Redmi Note 10 में MediaTek Helio G95 मिलता है बात करें RAM की तो दोनों फोन में सेम ही 6GB मिलती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो Xiaomi Redmi Note 10T में 128GB जबकि Redmi Note 10 में 64GB मिलती है Expandable Memory की बात करें तो, Xiaomi Redmi Note 10T में अप्टो 1TB जबकि Redmi Note 10 में अप्टो 512GB है Operating System दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है बात करें तो दोनों फोन में 5000MH देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते है Colors की बात करें तो, Xiaomi Redmi Note 10T में 4 Colors जबकि Redmi Note 10 में 3 Colors आप्शन मिलते है सब Information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो, Xiaomi Redmi Note 10T की 16,499 रूपीज जबकि Redmi Note 10 की 14,999 रूपीज प्राइस देखने को मिलती है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फायदे और नुकसान की तो दोनों फोन में 6 फायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो, डिस्प्ले में Redmi Note 10 आगे है Main Camera में Redmi Note 10 आगे है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में Redmi Note 10 आगे है Internal Memory में Xiaomi Redmi Note 10T आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note 10 है जो की 14,499 रुपे में मिलता है दुसरा Realme Nazo 35G है जो की 15,999 रुपे में मिलता है तीसरा Realme 8 5G है जो की 15,499 रुपे में मिलता है और Last Competitive Phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note 10 है जो की 15,999 रुपे में मिलता है और ये सारे Phone की Details आपको Description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना